हिच्की क्यों आती है और हिच्की को कैसे रोका जा सकता है तो आए शुरू करते हैं हिच्की आना एक सामान नसी बात है वैसे हिच्की को लेकर लोगों का मानना है कि अगर आपको बार-बार हिच्की आ रही है तो इसका मतलब कोई आपको याद कर रहा है वैसे इसके पीछे स दरसल सरीर में डाइफराम पाया जाता है और डाइफराम के सिकुरने की वज़े से बार बार हिचकी आती है डाइफराम एक मान स्पेसी है जो छाती को पेट से अलग करती है इसके सांस लेने में बहुत ही महतपूर भूमिका होती है जब यह सिकुर्टी है तो हिचकी आए लग जाती है इसके अलाबा कभी कभी जल्दी जल्दी खाना खाने की वज़े से या ज़्यादा तीखा खा लेने की वज़े से हिचकी आए लग जाती है अगर लगतार हिचकी आने की वज़े से आप बहुत ज़्यादा प्रशान है और आप उससे नहीं रोप पा रहे हैं तो इसके लिए कुछ घरेलू उपाए हैं जो आप ट्राय कर सकते हैं तो आए जानते हैं क्या-क्या घरेलू उपाए हैं पहला उपाए अगर आपको हिचकी लगातार आ रही है तो आप एक चमच चीनी मुह में डालें इससे हिचकी तुरंत रुख जाएगी इसके अलावा पानी पीने से भी हिचकी रुख जाती है दूसरा उपाए सक्कर के साथ पुदेने की पत्तियों को खाएं इससे भी हिचकी रुख जाती है तीसरा उपाए आवले की मुरब्बे की चाशनी खाली जी इससे भी काफी हद तक अराम मिलेगा चौथा उपाए नीबू और शहद एक एक चम्मत समान मात्रा में मिलाकर अगर आप इससे पीते हैं तो इससे भी आपकी हिचकी रुख जाएगी इसके अलावा हिचकी को रोकने के लिए नाग बंद करें और इसके बाद पाने पीलें इससे हिचकी आना बंद हो जाएगी तो कैसी लगे आपको हमारे वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़िए बताएगा